अस्सलामुअलैकुम viewers, welcome to the channel explore the learning. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, इस वीडियो में है मेरे पास आपके लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन। robotics की दुनिया में हुआ एक नया इंकशाफ। साइंसदानों ने ईजाद किया है एक ऐसा robot जो कि अपनी शक्ल बदल सकता है। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, ये बाकी robot से बिल्कुल अलग है। इसकी शक्ल एक समुद्री ककड़ी जिसे सी क्यूकम्बर कहते हैं उस जैसी है और ये liquid और मेटल में तब्दील हो सकता है। ये robots के लिए दरपेश मुश्किलात का सामना करने के लिए तैयार किया गया है। ये अपनी इस काबिलियत की वजह से बहुत सी जगहों पर कारामद साबित हो सकता है, जैसे कि इलेक्ट्रॉनिक्स और मेडिकल फील्ड में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। नाज़रीन, इस वीडियो के एंड तक जुड़े रहिएगा, जिसमें मैं आपको दिखाऊंगी कि किस तरह से इंसानी मैदे के मॉडल से ऑब्जेक्ट्स को हटाने से लेकर एक पिंजरे से बच निकलने के बाद वापस इंसानी सूरत में आने वाला ये robot कैसे काम करता है। नाजरीन, चीन में Chinese university of Hong Kong के इंजीनियर चेनफेंग पैन का कहना है कि robots को liquid और solid states के दरमियान switch करने की सलाहियत फराहम करने से उनकी फंक्शनैलिटी में इजाफा हुआ है। इस robot को बनाने के लिए गैलियम का इस्तेमाल किया गया है। ये एक नरम धात है जो कि 29.76 डिग्री सेंटीग्रेड पर पिघल सकती है। इस धात को आप सिर्फ अपने हाथ में पकड़कर भी पिघला सकते हैं। इसको हरकत करने के लिए एक magnetic फील्ड की ज़रूरत होती है। नाजरीन, जब इस robot का कामयाब तजुर्बा कर लिया गया कि ये liquid और solid state में मुंतकिल हो सकता है, तो रिसर्चर्स ने इसके छोटे छोटे robots को मज़ीद टेस्ट के लिए इस्तेमाल किया। नतीजतन साबित हुआ कि ये छोटी खाइयों पर छलांग लगा सकते हैं, रुकावटों पर चढ़ सकते हैं, यहाँ तक कि ये अलग हो सकते हैं और चीज़ों को जोड़ने के लिए भी काम आ सकते हैं। और सिर्फ यही नहीं नाजरीन, आप देख सकते हैं कि इस robot का एक ह्यूमनाइड वर्जन भी तैयार किया गया है जो कि इस जेल की एक छोटी सी कोठरी से बचने के लिए पिघल जाता है और सलाखों से गुजरने के बाद दोबारा इंसानी शक्ल इख्तियार कर लेता है। नाजरीन, इसके बाद रिसर्चर्स की उस टीम ने इंसानी मैदे का एक मॉडल बनाया और इसके अंदर इस robot को डाला गया। जैसा कि आप देख सकते हैं कि इसमें मौजूद एक छोटे ऑब्जेक्ट को इस robot की मदद से निकाला गया है। ये सर्किट की मुरम्मत के लिए भी इस्तेमाल हो सकता है क्योंकि ये पिघल कर सॉकेट में घुस सकता है और एक स्क्रू का काम अंजाम दे सकता है। लेकिन रियल वर्ल्ड में इस्तेमाल करने के लिए इसको कुछ तब्दीलियों की और कुछ चीज़ों की ज़रूरत होगी। मिसाल के तौर पर, क्योंकि इंसानी जिस्म में इस मेटल के पिघलने से ज़्यादा टेम्परेचर मौजूद है, तो इसके अंदर गैलियम बेस्ड एलॉय मैट्रिक्स तैयार होगा जो कि इसके पिघलने का एक जो पॉइंट है वो बढ़ा देगा।
एक साइंसदान का कहना है कि अभी इस तहकीक पर बहुत काम होना बाकी है, क्योंकि ये अभी सिर्फ एक यकतरफा मुजाहरा है, क्योंकि जो हमारे तसव्वुरात को साबित करता है, लेकिन असल में इसको इस्तेमाल करने के लिए क्या दरकार है, इस पर अभी बहुत सारी स्टडी करने की ज़रूरत है। ये आर्टिकल 25 जनवरी 2023 को matter पर पब्लिश हुआ, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर रही हूँ, आप वहाँ से इस आर्टिकल को पढ़ सकते हैं। तो नाजरीन, कैसी लगी ये वीडियो जिसमें हमने देखा एक ऐसा robot जो कि liquid स्टेट में चेंज हो सकता है। नाजरीन, अगर आपको ये वीडियो इंटरेस्टिंग लगी है, पसंद आई है, तो इसे लाइक कर दें और दूसरों से शेयर करें, कमेंट कर दें और चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली इस तरह की मज़ीद अपडेट से मैं आपको आगाह करती रहूं। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। वीडियो देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।